हेलो फ्रेंज, दोस्तों, आपसे जब भी हम अपने पार्टनर के साथ समय बिताते हैं, तो उसके साथ समय बिताने के बज़े से हम एक दूसरे के बहुत ज्यादा करीब आ जाते हैं, जब भी समय आता है या फिर बात आती है एक दूसरे का साथ देने की, तो लब बाइट भी इसी चीज का एक हिस्सा होता है, लब बाइट कहें या फिर किस कहें, ये एक चीज होती है जो कि शरीय के किसी भी अंग पर टेजी से किस करने की वज़र से निशान आ जाता है. ये निशान गहरे नीले या फिर लाल रंका होता है और से देखने पर ऐसा लगता है मानो जैसे कोई गहरी चोट लगी हो. लेकिस अगर ये हमारे कपड़े पहनने से ढख जाय तो हमें कोई प्रॉब्लम नहीं होती. तेकिन कई बार लग बाइट किसी ऐसी जगा पर भी हो सकता है जो कि हम चाहा कर भी छुपा नहीं सकते हैं. जैसे कि हमारी गर्दन पर, हमारे हाथों पर या फिर हमारी कलाही पर इसलिए लग बाइट को छुपाना भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टन है. आई जानते हैं कुछ ऐसे आसान से तरीके जो लग बाइट को छुपाने में आपकी मदद करेंगी. अगर आपके पार्टनर ने आपके हाथ या पैर पर या फिर गर्दन पर कहीं भी लग बाइट दिया है और आपको उसके निशान को हलका करना है तो आप बाइट को जब भी आप निशान पर लगाएंगे तो ऐसा करने से उसकी रख्ट की वही काई सिकुड जाएंगी और स पहले एक कॉटन के रुमाल के अंदर लपेटे और उसके बाद ही अपने घाव पर सिकाई करें ये आपके लिए बहतर रहेगा टिप नमबर टू है अननास यानि ही पाइनापल लग बाइट के निशान को छुपाने के लिए या फिर हलका करने के लिए आप पाइनापल का स नमबर 3 है ठंडा चमच जी हा ठंडा चमच आप बर्व के पानी के अंदर डूगो कर भी बना सकते हैं एक रगुलर चमच को लीजिए जिससे आप खाना खाते हैं और एक लास के अंदर आइस क्यूब या फिर बरफ वाला पानी रख लीजिए इस बरफ वाले पानी के दोस्तों ये है कुछ ऐसे आसान से तरीके जो लोग बाइट के निशान को कम कर सकते हैं वी ब्यूटी और हेल्ट से रिलेटिड वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइन शेर और सब्सक्राइब कीजिए